तुम परास्त होए भीम सम्विदा क्या अनुसार अब तुम भोजन बनोगे मेरा मैं तुम्हें तुम्हारा वचन पूर्ण करने का एक अवसर अवश्य दूँगा फरन्तु स्वर्ग से बाहर जाते ही तुम्हें मुझसे भी तिव्र गती से चल कर मुझसे पूर्व इंद्रप्रस्त पहुँचना होगा चूकि यदि तुम ऐसा नहीं कर सके तो मैं तुम्हें खा जाओंगा पुरुश्मृग ने तो पकल या भीम को नहीं पुरुश्मृग जी अब आप मुझे तो क्या किसी को अपना भूजन नहीं बना पाएंगे क्योंकि मैं परास्त नहीं हुआ देखिए मैं महल की सीमा में प्रवेश कर चुका हूँ भीतर हूँ मैं नहीं तुम स्वयम को भीतर देख रहे हो जबकि मैं तुम्हें बाहर देख रहा हूँ अभी भी तुम बाहर ही मने जाओगे नहीं पुरुश्मृग जी मैं आधा भीतर हूँ और आधा बाहर मैंने अपनी महल की सीमा को स्पर्श कर लिया है अता, अब यदि आप मुझे भोजन बनाएंगे तो ये अन्याय पूर्ण होगा अधर्म होगा यदि तुम्हें विश्वास है कि ये अन्याय है अन्याय तुमारे ही भ्राता न्याय मुर्ती धर्मराज युदिष्ठिर करेंगे वही ये नेर्णाय लेंगे कि तुम पर मेरा अधिकार बनता है या नहीं धर्मराज युदिष्टिर आपके ब्राता भीम इंद्रप्रस से बाहर है या भीतर क्या आप इस विशय में निश्पक्ष निर्णाय करने के लिए प्रस्तुत हैं। तो प्राण बरलब जेश्ट पांटो पुत्र युदिष्टिर को तो धर्मराज का अंश मानते हैं। तो क्या वा निश्पक्ष निर्णाय ले पाएं। और फिर हनुमान ने आगी क्या किया। प्रिये। सब पताता हूं। सपर्धा के नियम एवं समस्त वस्तु सिती को जानने के पश्चात युदिष्टिर भी अच्छमंजस में पढ़ गए। उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या निर्णे दें। जी आप धर्म राज हैं। आशा है आप उचित ही नियाय करेंगे। ना जाने क्या निर्णे देंगे धर्म राज युदिष्टिर। मेरा भाई मुझे प्रियै। मैंने ही इसे भीजाता स्वर्ध। आपको उंद्रप्रस लाने के लिए किंतु न्याई की दृष्टी में प्रिये अप्रिये अपना पराया सब एक समान है क्यूंकि भीम के शरीर का आदा भाग महल के अंदर और आदा भाग महल के बाहर अता न्याई के अनुसार भीम की आदी देह पर पुरुष म्रिग का अधिकार माना जाएगा ये कैसा निर्ने सुना दिया है युदिष्ठिन किन्तो बड़े भाईया यदि पुरुष म्रिग ने भीम भाईया के आदे देह को खा लिया तो इनके मृत्य हो जाएगी नहीं अर्जुन बड़े भाईया के निर्णे पर आक्षेप लगाना अनुचित है भाईया आपका निर्णे मेरे लिए आदेश है जिसका पालन अवश्य होगा हे पुरुष म्रिग ये धर्म के पत पे चलने वाले महान शिवभक्त आपको आपका अधिकार अवश्य मिलेगा न्याए के अनुसार, मेरी देख आधा भाग आपको समर्बित है ये तुमने क्या किया भी, परिनाम जो भी हो, किन्तु तुम्हारे न्याए प्रियता प्राशंस्निय है तुम्हारी देह जितनी सुद्रण है, तुम्हारे रिदे उतना ही कोमल मैं तुम्हें अपनी संविदा से मुक्त करता हूँ तुम्हारे भ्राता योदिष्ठिर ने निश्पक्ष होकर नियाय किया है और भीम तुमने भ्राता के निर्णाय को आदेश मानकर अपने प्राणों के चिंता किये बिना स्वैम को समर्पित किया तुम पांडवों जैसे धर्मपत के अनियायों की इस संसार को बहुत आवश्यक्ता है तुम वृत्यों के नहीं अभय के अधिकारी हो अपका बहुत बहुत आभार पुरुश्मृक जी यदि आप हम पर प्रसन हैं तो मेरे बड़े भाईया की इच्छा पूर्ण कीजी अपने पावन जड़नों के स्पर्ष से हमारे इस महल को पवित्र कर दीजीए इंद्र प्रस्थ पुरुश्मृक प्रवेशा पांडव सकलुल्ला स्वहरशा परिक्रमा जो नगर लगाई अलोकिक उर्जा सब दिशा छाई हमारी कर्म भूमी महल पर कृपा करने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद पुरुश्मृक जी आप सब की सदय उच्य हो किन्तो मैं इस प्रकार नहीं जाने वाला यहां से अब क्या चाहिए इन्हें कहीं पुना कोई असंभो कारिये तो नहीं बता देंगे यह बहीम मुझे क्या थै हमारी इस परदा में तुम्हारी साहता किसी और ने की है इसलिए कहीं यह पुना नहीं अब जो भी हो मैं किसी भी परिस्थिती के लिए प्रस्तुत हूँ जिनके कारण यह संभाव हुआ मैं उन महाबली के दर्शन करना चाहता हूँ यदि वो हस्तक शेप नहीं करते तो मार्ग में ही तुम मेरा हार बन चुके होते वही मेरे मार्ग में बार-बार शिवलिंग उपस्थित करते मुझे तुम तक पहुचते से रोक रहे थे यह आप किसके विशे में बात कर रहे हैं पुरुष्परग जी वही जो जगत के संकट मोचन है जिनोंने भीम कोई संकट से उबारा संकट मोचन महाबली हनुमान और कोई भी महान भक्त अपने भगवान की उपेक्षा करके आगे नहीं बढ़ सकता और ये तो शिवजी के महान भक्त हैं अता इन्हें बारम बार शिवजी की पूजा के लिए रुखना पड़ा भेम उन महाबली हनुमान के दर्शन कराके मेरा जीवन धन्य कर दो ओए संकट मोचन ओए महाबली हनुमान हमें दर्शन दे कर त्रितार्थ कीजे प्रभू आपको कोटी कोटी नमन हनुमान जीभा आपके दर्शन पाकर मैं धन्य हो गया पुरुष मृग जी, आप जैसे महान शिव भक्त के दर्शन तो मैं भी करना चाहता था क्योंकि श्रेश्ट भक्ती भक्त को भगवान से एकाकार कर देती है आपने बारम बार शिव लिंगो पस्तित करके मुझे मेरे प्रभू की बार बार पूजा करने का ओसर प्रदान किया इसलिए आपको शश्शत धन्यवाद आप भी यहां तक आए अपने चर्णों से इंद्रप्रस्त को पवित्र किया इसके लिए आपको भी कोटी कोटी धन्यवाद सत्य तो यह है इस महल में पवित्रता भाग शिरोमणी हनुमान जी के पावन चर्णों के कारण ही आई है इनकी जिस पर क्रिपा हो उसे सदय विजय की प्राप्ती होती है मुझे दर्शन देने के लिए आपको धन्यवाद हनुमान जी हे महान राम भक्त, हे संकट मोचन हनुमान आपने मेरे अनुज भीम को विकर संकट से उबारा इनकी रक्षा कि आपका योकार हम पांडव कभी नहीं भूलेंगे हनुमान जी, जगत में ऐसा कौन भक्त होगा जो आपके संकट मोचन नाम से परिचित नहीं होगा को नहीं जानत है जग में कभी संकट मोचन नाम तेहारो अंजनी पुत्र हो के सरी नंदन शिव के जो अंश शिवांश पुकारो बाल समय भानो भक्ष लियो तुन जान के फल कोई प्यारो प्यारो देव की ये बिनती तब छोड़ो देव की ये बिनती तब छोड़ो दिनकर जग में की उजियारो को नहीं जानत है जग में कपे संकट मोचन नाम तेहारो वज्र प्रहारा तूटि हनु तव नाव भयो हनु मान तेहारो आशिश रूपी वर्दान अनगिन देव सभी तुम को दैडारो राम के काज को देके सहाया जग कल्याड को धेये है धारो को नहीं जानत है जग में कपे संकट मोचन नाम तेहारो प्रनाम प्रभु श्री राम बर्षों से तरस्ते इन नेत्रों को आज आपके दर्शन हो गए प्रभु मेरे श्री राम आपके श्री कृष्ण रूप में भी सदेव हनुमान ने आपको राम के रूप में क्यों देखा प्रिये भक्ति की पराकास्था होती ही ऐसी है हनुमान ने अपने हृदे में मेरे श्री राम रूप को बसाया हुआ है और जब कोई सच्चा भक्त किसी ऐसे व्यक्ति या वस्तु को देखता है जिसके प्रती उसके मन में अपने प्रभु के भाती ही श्रद्दा हो तो उसे उस व्यक्ति या वस्तु में ही अपने भगवान के दर्शन हो जाते है यही कारण है कि भक्त पत्थर में भी अपने भगवान को देख लेता है इसलिए उस दिन पांडव मुझे श्री कृष्ण के रूप में देख रहे थे किन्तु हानुमान को मैं श्री राम के रूप में दिखाई दे रहा था अच्छा है कि आप पांडव बंधों के साथ हैं आप जिनके साथ होते हैं बल, विवेक और सफलता का वरदान उन्हें के साथ होता है प्रभू जिनके साथ आप स्वैम हो उन्हें भला किसी और वरदान की कोई आवशक्ता नहीं है हनुमान क्या आप भूल गए श्री राम को भी हर कारे में आप ही किया वेशक्ता थी प्रभू अब मैं क्या कहूँ आप तो अपने इस तुछ से भक्त का मान बढ़ा रहे हैं जिस प्रकार श्री राम ने तुम्हारी साहिता से राक्षोसों का संगहार किया था उसी प्रकार, पांडवों एवन मुझे भी अधर्मियों के विनास के लिए भविश्य में होने वाले महा युद में तुम्हारी साहिता के आवशक्ता होगी अनुमान प्रभू धर्म पत के पथिकों की साहिता के लिए हनुमान सदैव तत पर रहा है और सदैव रहेगा तुम्हारी हुंकार शत्रों के रिदय को कम्पित कर देगी। धर्म राज युदुष्ठिर, अर्जुन, नकुल सहदेव, मेरा आशिरवाद है आप सबको। युद्ध के अंतक भी आप सभी को कोईक्षती नहीं पहुचा सकेगा। मेरी शक्ती से आप सदैव रक्षित रहेंगे। अर्जुन, धर्म युद्ध के समयत तुम्हारे रत की पताका में उपस्थित रहका, तुम्हें हर संकट से रक्षित करूँगा। प्रभू, अब आप मुझे आशिरवात दीजिए, जिससे की मैं अपने दिये हुए वचन को भली भात ही निभा सकूँ। हनुमान, मेरा आशिरवात तो सदैव तुम्हारे साथ है। अश्यर है स्वामी, अरजन की रत पताका में इसते रहकर भी हनुमान ने पांड़ों की सहायता कैसे की। इस प्रकार तो वो एक सिर्फ मार्वदाशक बने रहे होंगे। और क्या हनुमान ने उस महायुद्ध में सक्री रूप से भाग लेकर पांड़ों की सहायता की थी। सक्री तो हनुमान आरंब से अंतितक थे प्रिये। किन्तु कपी ध्वज के रूप में। और इस सत्य का पता अरजुन को भी युद्ध की समाप्ति के बाद ही पता चला। युद्ध में विजय प्राप्त करने के लिए बदाई हो पार्थ। अब रत से उतर जाओ। यह हमारा विजय रत है माधाओ। इसी पर आरूड होकर हमें हस्तिनापुर चलना चाहिए। नहीं धन अंजय। अब ये रत इस योग्य नहीं रहा। अतै यहीं उतरना होगा तुम्हें इस रत से। अपने इस विजय रत के अंतिम दर्शन करते हैं। ऐसा क्यों कह रहे है माधाओ। कुछ तो रहसे है इसमें। आपने हम सभी का बहुत साथ दिया है। अब आप भी इस रत को त्याद दीजिये। संकट मोचन अनुमान। अरे रत से ठकरा रहे थे। इनके वार से तुमारा रत तो कब का द्वस्त हो चुका होता। किन्तु हनुमान आरंब से ही उन अस्त्रों के समक्ष ठाल बनकर तुमारी रक्षा करते रहे। इसलिए ते रक्षप किया है। हम पाचो पांडव आपके सदैवाभारी रहेंगे। साथ धड़े माधव हनुमाना पांडव भाई करे पर नामा। सदैव विजाई भवा। हनुमान तुम्हारी भक्ती की शक्ती ने उन्हें अधर्म का नाश करने के लिए हम सब की सहायता की। मेरा आशिरवाद है तुम्हें। जो भी मनुष्य, पून, श्रद्धा एवं भक्ती भाव से तुम्हारा स्मरन करेगा। तुम्हारी भक्ती की शक्ती से उसके कष्टों का नाश होगा। प्रभू, आपकी कृपा का पाराबार नहीं है। आपका साथ पाकर मैं धन्य हो गया। तुम्हारी एवं तुम्हारे भक्तों की सदा जय हो हनुमान। जय श्री राम। कुरुक्षेत्र का ये भीषन संग्राम यहीं समाप्त नहीं हुआ था। जब तक संकट मोचन हनुमान पांडवों के साथ उनकी पताका में उपस्थित रहे। तब तक पांडवों को हर अनिष्ट से उन्होंने रक्षित किया। हर संकट के समक्ष ढाल बनकर उन्हें बचाया। किन्तु संकट मोचन के युद्ध भूम से गमन करते ही एक प्रचंड संकट ने पांडवों की ओर बढ़ना आरम कर दिया था। उस प्रचंड संकट का नाम था अश्वत्थामा। पांडवों की गुरू द्रोनाचार का पुत्र अश्वत्थामा। नहीं दुर्योधन नहीं। तुम्हारी ये तुशार नहीं देख सकते हैं। अश्वत्थामा दुर्योधन का गुरू ब्रहाता ही नहीं। परम्मित्र भी था। महा भारत युद्ध में कौरवों की पराजय और उसके पिता दुरूनाचार की मृत्य के कारण उसके रिदय में प्रतिशोध की अग्णी धदक रही थी। और उस अग्णी में गृत डालकर उसे भढ़काने का कार्य किया अंतिम श्वास लेते दुर्योधन के संबादों ने। मुझे उस दिन सबसे अधिक दुख हुआ था जिस दिन गुरू देव दुरूनाचारे की बित्ति हुई थी। तुम्हारे हृदय की पीड़ा को मैं समच सकता हूँ मित्र। किन्तु युद्ध में वीरगती को प्राप्थ हुए युद्धाओं पर गर्व किया जाता है। दुख नहीं। वीरगती नहीं मित्र। वीरगती नहीं। चल के साथ वद किया गया था उनका। पांडवो ने किया था ये चल। ये तुम क्या कह रहे हो मित्र। ऐसा कैसे हो सकता है। ऐसा ही हुआ था। गुरुदेव द्रोनाचारिय का साहस तोड़ने के लिए। तुम्हारे वद की मित्धिया सूचना दी गई थी पांडवो द्वारा। ये सुनने के पाशात गुरुदेव ने आस्त्र शास्त्र रख दिये। उस तुष्ट द्रिष्ट द्यूम्न ने गुरुदेव का वद कर दिया। नहीं, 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 बिताश्रे। पांडवो के छल का भयांकर परिणाम भोग ना होगा। मित्र दुर्योधन, शबत है मुझे कि तुम्हारी अंतिम सुआत से पुर्व। मैं अश्त्र थामा, पांडवो कोनके वंश के साथ ही समाप्त कर दूँगा। मेरे प्रतिशोध की अगनी में पांडवो को जलना होगा। जलना होगा। प्रतिशोध की ज्वाला जब धतकती है तो मनश्य को राक्षस बनते समय नहीं लगता। वही अश्वत्थामा के साथ भी हुआ। मदांध अश्वत्थामा सीधा पांडवों के शिविर जा पहुँचा। जहां भीशन युद से क्लान्त हुए पांडव बेसुध होकर निद्रा मगन लेटे हुए थे। मेरे पिताश्री का छल से वद करने वाले पांडवों, सुख के निद्रा में मगन हो। तुम्हारी सुख के निद्रा को चिर निद्रा में परिवर्थित कर दूँगा मैं ये गाथा है धर्म के सम्मान की सब सुधि जन देखे लीला श्री हनुमान की प्रतिशोद की भावना से किया गया कारिय प्रतिद्वन्दी के लिए नहीं अपितु स्वैम के लिए घातक हो सकता है शीघरी पांडव कुमार परिक्षित का राज्य अविशेख होने वाला है तुम्हें जाकर उन्हें आशिरवात देना होगा और उन्हें उनकी शक्ती और युद कौशल से परिशित कराना होगा महराज परिक्षित आप स्वैम सक्षम है विश्णू रत हैं आप जब तक आप पूर्ण धर्म निष्ठा के साथ राज नहीं करेंगी तब तक कल्यूक अपना राज पूर्ण तह नहीं पहला सकेगा